जाई श्री राम किसान दोस्तों मित्रों सांतियों स्वागत आप सभीका देपालपूर पसुमेले में जहां से तानी भेंस की वीडियो लेकर आएं सोला जुलाई दो हजार चोईस से तो देखिए खचाखच मंडी भरी हुई है जहां से आप लोगों को तानी भेंस का लाइव अपडेट देरी आत्रा नरेंडर यूटूब चैनल के माध्यम से आप लोगों को देने वाले हैं तो दोस्तों बने रहे हैं और आन तक वीडियो देखें जिससे आप लोगों को यहां की जानकारी पता चलेगी आज भेंस की कीमत क्या है मंडी में तो देखिए आप भीड अच्छी खासी देखने को मिली है बारिस लगातार पुरी रात से अभी थोड़ा पानी रुका हुआ है किसान की भेंस है इस साइट तो किसान सांतियों आप लोगों से रिक्वेस्ट आए कि हमने पिछली बार भी किसानों की भेंस दिखाई थी आप लोगों को जो आप लोगों की बहुत मांगती दुन्दर का और देपालपूर दोनों जगा किसानों की भेंस दिखाई तो रिस्पॉंस कम मिला आप लोगों ने ज्यादा लाइक और सेयर सस्क्राइब नहीं किया तो इस साइट पूरी जब बिना टेंट में खड़ी हुई सब किसान की भेंस एक सांदार बड़ी भेंस जो दिखने में देखिया आप बढ़िया दिख रही है लेते हैं इसकी जानकारी है तो हाइट में अच्छी खासी है लेकि आप लेका क्या मांग रहे हो एक लाग पांच हजार मांग रखी है अच्छी बड़ी वेंसे निकालो बाओ जी बाहर आओ बाहर निकालो बाहर तो कासम चाचा की एक जाफरी बेस देखते हैं जो वास्तों में टाप अडर क्वालिटी में देखे आप बढ़िया जो टाइम का दस ग्यारा लेटर दूद बताएंगे वैपारी भाई जो भी है अच्छी है जाफरावाती बेस दोई टाइम का 26 लिटर दोनों टाइम का 26 लिटर दूद बता रहे हैं आप देखिए आप है बहुत बढ़िया आइट में तो मान सकते हैं क्या मांग रख रहे हो देदी आपने ली किते में ली तादा एक पच्पन में कहां से आप घंडिया जिला इंदोर में यह क्या नाम है आपका भारत भारत भीया क्या मांगे थे इनने चाचा ने एक असी बढ़िया बढ़िया बेस सेल हुई है देखिए अर बार पुरी अपका बेस लेकर आते हैं नितेहिन के अलावा मुश्कील कोई जाफरा बेस यहां लेकर आते हैं तो अच्छी अच्छी बेस लाते हैं तो पूरे दिन का अपडेट देंगे इस वीडियो के माध्यम से और यह बेस इनोंने खरीद ली है किसान की वीडियो से स्टाट की हमने तो तो तसे डक देंश किसान की देखते हैं 10 15 जंद्रा देंस वेपारियों की देखते हैं जिस से आप लोगों को यहां का अपडेट पता चले नगर परिशत से निवेदने की थोड़ा यह विवस्था जो की ज़़ पानी वहान ती वि व्यवस्ता करें दस बिस रुपे चाय पर्ची पर बढ़ा है आप लेकिन व्यवस्ता अच्छी दो जिससे आप हाट में आओ बया एक और अच्छी बेस है यह भी किसान किये तौप अडर प्वालिकिक छोटे थन में चमड़ी पतली है और चक्री है आख से अच्छी बया लड़ापकी किसकी है अपिर भैस माली को पलब्द नहीं है तो अच्छी बैस है जो दूद में छे साथ चे साथ लेटर दूद निकाल सकते अनुमानिक कीमत कोई देपाल गूल के इसाब से पिंचान्नो नब्बे पिंचान्नो अजार रखती है तो दोस्तों आप देखे आ अच्छी खासी भीड़ भया रामना देखने को मिली है देपालपूर पशुमेला जिला इंदोर मत्य परदेश परतेक मंगलवार को यह हाट मंडी लगती है जहां कानी भैस के मामले में भी अच्छा है आड और बाकरी भैस भी सुबह सुबह बढ़िया मिलती है देखे बड़ी बड़ी मैसे जालो है मैया ने साथ खोली है हो सकता इसकी detail दे हमें कुछ बेपारियों की इच्छा नहीं होती है भैस भी दिखाने की इस कारण से कोई जवर जबस्ति से नहीं देखते हम बढ़ीया किता दूद है आपकी है साथ लिटर टाहिम का है और कहां की है ब बैंस कहां है? कमल भी आब अधा रहें कि दुझात मैं है ठीक है भी यह हम बहुत बड़िया अच्छे बड़ी-बड़ी भेंसे लाते हैं हर बार इनकी बहुंस भी कवर कर रहे हम तो कुछ किसानों की वहसे, कुछ वेपारियों की वहसे, एक वहसे यह भी देखिया आप, अच्छी है, अडर क्वालिटी में, किसकी रादा, बई की है, कई मांगे, एक पांस, दूद, शे लीटर दूद है, ताजा बच्चा है नीचे, पढ़िया है, जी बिया, कहां से पता कि मानपूर के पास, कुछ खाशियत होगी, इसलिए मालिक ने इतना सजाया आए, महिया, क्या मांग रहे हो, एक लाग माना है पाबुजी, और दूद, अगे बेदा भी कर जनी हुई है, कर जनी है, एक लाग मांग, अच्छी पाड़ी है देखे आप सिंगोटी मुर्रा क्वालिटी में है पेला तो भी है कहां से पता रहे हैं यह देपालपूर से ही हो पेला पाड़ी पाड़ी बता रहे हैं महिया जो थोड़ा देड़ी है तिर्ची भेंद बोले हैं इससे हो रही है जो कोसिस करने पर 85,000 र देखें आप मेन मंडी इस साइट चालू हो रही है हम जहां पहुंच रहे हैं खचा कज भरी होई मंडी अच्छी बारिश है देपालपूर तेसिल में जो पानी की जरूरत अभी तक बॉनी के बाद नहीं पड़ी है कंटीन्यू बारिश होती रहती है कि अधिक कुछ किसान की बेस बन भी हुई है साइट एक दस क्यों बाद एक दस मांग गया और दूट किता है यह बच्चा है ते यह बच्चा है एक दस मांग दोस्तों ताजी ब्याय हुई बेस कोई भी हो लाग क्यास पासी किमत करेंगे है यह मेडियम रेंज की बेस है और लेक तो सिंग बढ़िया मुर्रा तंबटे जो यह साहे दिन का लाइव सोधा चल रहा है जड़ा मांग गई है मांग असी हजार असी हजार मांग यह मैंने बोला था कि मीडियम रेंज में जो की सत्तर के आसपार चुट जाएगी चार लिटर दूदे इसी तरह की बेस अगर किसी को खरीद ना है तो धाई मैने की मेरे पास से चार चार लिटर दूद के ले जाए और मात्र पचपन हजार रुपे में छोड़ देंगे और आज का उफ़र अगर कोई आता है तो बावन हजार उससे एक रुपया भी कम नहीं होगा और दाशरी वाले मोहन भीया मोहन भीया एक एक भेस लाना यार मोहन भीया एक एक खुलवाना यार समझ में या थी क्या है चीज शांदार पेलोट पाड़ी दिख रही में को चार दास पाड़ी है इसके पास दूज इसके इनचे पांच अदेश अथा है यह जो अब आई यह यह उद्या अटता है इसकी मांग तुछी एक पंद्रा एक पंद्रा यह ठोल ला है यह प्लें लातेर akan अ Α्ठी बेस लाते आ है Attप सक्षमी किसे हृइं ऑंगालओं इया इधर और यह जंगल पाड़ी शालो रहेैं बढ़ी आटन वंडन इसकी मांग मोन भिया इसकी 15 मांगने के हम च्छे लीटर तैया चे अच्छी बेहस देखने को मज़िए इसके मेश लीटर ओन ये ये वाली की क्या वरकीमत कर रहा आप इसके पंदरा उसके वीं हो एक दव सेंट पंदरा के सब रेंच की भेंच साथ हो कित्ती भेंच मुणली आज पाइब वे तो चार चार भी के चार बेचित चीप पर नहीं तीब यह कहां से आयो कडो ना कडो दा कडो अधिव conservative कडो टीक सब को जे राम जी कि साब जे राम जी आइशा जेंगे कि लिए क्या बिया कित्ते मली विए इत्व पिचोत्तर अच्छी बैसे हाई फूल फूल से उननीस ही है बीसी नहीं है जूद 5-5 लीटर 6-6 लीटर आसपास दे सकती है रिंग सिंग बढ़िया मुर्णा क्वालिटी में इतना साथ किलो शात किलो दूद बता रहे है और इसकी मांग क्या है एक पंद्रा एक पंद्रा मांग रखी है कौन सी ला रहे हैं जो खोल के दिखा रहे हैं जो अच्छी होगी वही पेले दिखाईंगे अर बार और आराम से उसके पास साथ इसके पास शे लिटर दूट यह मेरा अनुमान है अच्छी बेंसे हैं हां बाई जाल कितना दूट है दोई के पास एक के पास है एक के पास है साथ किलो टायन का दूट है उसके तीचे नो किलो टायन का दूट है उसके पास नो किलो है नो किलो टायन का दूट फिर वाली के पास नो लिटर सören की ईसकी एक मैंगी ऀसकी एक बीस एक सतार की बार भी सचिनबियां ने नेंते ऐस्टेrika के ए अच्छी भैस है दोनों भैस बड़ी है और इसके पास अचिन भीया बता रहेंगी नो लिटर टाइम का दूद उपलब्द है और मैंने साथ लिटर बता है था भीया राम अच्छी भैस बहुत बड़ा गड़्डा जो आपको पास से दिखाऊंगा में अडर क्वालिटी भीया रोक दो रोक दो भीया तो हमने रोक दो इसको देखे आप बड़िया थने अगर पीछे से कवर करें तो अच्छी भैस है साथ लिटर दूद निकाल सकती है राइनल क्या अज़ा है सच्छी इंवी ऐसका अगर देड़ लाग रुपे की देड़ लाग रुपे लग रहे है अभी कोई लेरा है हमाला तक लग एक चालीज लग रहे हैं एक अटी निक तालीज का अगर वार बढ़िया वेश लाते हैं हर बार वीडियो में कावर करते हैं हम एक यह कि मुर्रा क्वालिटी की भैस अगर तो अगर यह वाली दिए यह वाली आनु तब मेज भी गया यह वह बहुत भीड़े मुष्किर वीडियो बनाना क्योंकि भीया कहां से बता रहे हैं माचल से यह बेटमावाला माचल तो दोस्तों जब भी देपालपूर पशुआट पहुचना आए किसी भी तरक की जाने कारी के लिए आप इसकरिन पर नंबर दिया है और देपालपूर पशुमंडी का एड्रेस लगबक तो सबको पता है फिर भी हम आप लोगों को बताते हैं जो मध्यपरदेश राज्चे के देपालपूर इंदोर जिले में देपालपूर पशुमंडी है जो इंदोर से 40-45 क अच्छी बेंस है साब सुत्री बेंस थोड़ी दूबली पन पर पांस लेटर दूद की केपिसिटी है इसके पास भी केमत में वही 80,000 रुपे रखती है बढ़िया क्या हुआ कर रहे हैं तो दिखाईंगे आपको अजर होता है तो प्लावा है सली यह इनने इंदे आपने अपने वह दे वाली दो इन अगे बता अगे बाड़ स्काटिक कुछ दो भेंस भीया ने खरीदी कहां से हो भीया कनार कनार के पास इंदोर जिले में यह दोनों भेंस यह और आयो एक कितने मिली भीया दोई एक पिछोत्तर मांगे क्या थे यह दूत निकल रहे हैं है अच्छा अच्छा थाकुर सापने भेंस खरी दिये लेते हैं तो रावराम नागुर्दाव कितना में खरीदी यह अच्छा तो एक तीस मांग रखी दी एक तीस मांग बहुत साप सुत्री है आप नीचे से देखे धन पूरे जो आचल है सफाई है और दूद भी देदेगी आराम से 6 लिटर दूद अच्छी पाड़ी है दुजात पाड़ी है क्यों पेलाद है अच्छा पेलाद पाड़ी बहुत बड़ी हाइट चमड़ी देखो आप जो बढ़नग देखो एक बार ठोल के देखते हैं मैं इसको तभी समझ में आईगी इत्ता दूद निकाल आपने वाँ अभी दो इटेम का बारा किलो दूद उच्छी लिटर तैयार है अच्छा अच्छी बैस है बढ़िया हाउ ऐख फाइनल एक-30 मांग रकी थी और अर अर्जुन शिंग जी दवरा खेड़ी आपने लिए ऐक दस में फाइनल हूई है बडिया भैस जिए बिया कहा से बता रहे हो गुना जिला गुना जिले से क्या नाम में आपका नारायन सिंग्जर नारायन सिंग्जी वीडियो देखके आयो गए आपको हमारी यह ना यह लेकिन वैसे ही नहीं ली ली क्यों रेटें बहुत हाई फाई है गुंदर का जाते ना घरता यार कि ऌ़रू हो मैं कि अबरी में कई थ आराम से शाथ लिटन दूध कालने कि केपिसिती है नाचे ने किहतना इस यह डिलुदी केनर में कि अच्छा नोगए अन। साप सुतरी बेस अच्छी बेस दोस्तों ये भी बेस बड़ी आए करीब चार चार ब्यांत में जनी हुई भेसे चोते लेक्टेशन में और अच्छी बेसे जो चलाव बाउजी आगे नीचे से देखते हैं अच्छा अडर अनों की बनावज कप की कितने दिन की बेसे अच्छी बेसे है अब हाइट वाइड भी बड़िया लेकिन बस थोड़ी सी ब्यांत में ज्यादा है क्या मांग रहें जितन भी आप एक दस साप मांगने के दूदे साथ नीटर दी इस दे में लेने की कीमत क्या रहेगी जितन गया एक पास तक नागोर की ये बेसे अच्छी बेसे बढ़िया बढ़िया थिक बेस बिखी है साइट बढ़ियो अच्छी बेसे दोस्तों आप लोगों को बता दूँ जो बढ़ी हाइप में बेस होती है वो भेस साथ लीटर से आठ लीटर दूद दे सकती है मिडियम वाली पांस अच्छे और हलकी चार लीटर के आसपास एक पाड़ी यह क्या मांग है इसकी तीन तीन लेटर दूज है और फाइनल मिल सकती है यहाँ पे सत्तर हजार क्या सपास 63 से सत्तर हजार अच्छी पाड़ी है रोड रोड की भेस कवर करी है एंडिंग में पहुचे हैं फिर ट्रांस्पोर्ड वेवस्ता बताता हूं में सुमीदा है और हाँ भीया यह वाली अच्छी वैसे खुलवाओ यार भीया एक ग्यारा अच्छी हाई तुमें तो दूद निकाल लिया दूद निकल चुका है देखें आप कि यह क्याणा कि लेक्पिशी हाई थैं हाय सब्सक्रा पाड़ाओ इस पाड़ी भी दूचाथ पाड़ी हाँ जारी दात हाथ इक जह रिखन भर वाल किया आप नहीं मेलीग कहां से बूल जारा कित्ती वार मुश ऑपने कट्टी जान खेंगिicians अच्छी बेंसे कित्ता में लिया अपने एक लाग यारा जी ठोड़ा गुंजाइस एक पांस तक थी अच्छी बेंसे छे लीटर दूर्द निकाल देगी बढ़िया ठीक भईया ठीक तो ट्रांस्पोर्ट की बात चल रही थी ट्रांस्पोर्ट मिल सकता आपको सभी दूर से और 70% बहस मारवार राजस्तान से आती है और 20% लोकल एरिया से और 10% मज्य प्रदेश के अलग-अलग जिलों से पहुंशती है अजय तो आपकी वीडियो देखते है हम YouTube पर है क्या नाम है? मॉमिन पटेल है वारा ना चांदन घेडिस एक चांदन घेडिस है तयार है ध्यार दूसरा में पड़ी है अच्छा अजमेर साइथ की बेस है जंगल-nagor जंगल-nagor है अच्छी है वेस शाब-सुत्री-वेस है क्या मांग कर रहा भाया मांगने के लेस नागोर की है नागोर जंगल है ठीक भाया कि यह देने लेने की क्या है किमत एक दस पांच कमी कर दो अरे नहीं देखते हैं पड़ी पड़ी है चार जार पड़ी है ठीक भी आप यहां बीड क्यों लगी हुई है एक बार हम देखते हैं साहे तो में से अलुई है कोईसी बेकी क्या बैया कहां से हो बैया बैया क्या किमत की है एक पैतिस आपकी है क्या है दो दूदेश की पास आज लिए देखे यह वाली बैया ने खरीद दिये लेकिन कीमत में को सूट नी हो रही है चाहे एक पैतिस बताए इनके मुझ पे बोल रहा हूं मैं एक पैतिस की कीमत की बैस नहीं है यह बहिया कीमत तो सही बताओ या यह पंद्राकी एक पंद्राकी नहीं आम है आपका बोलू दर्वार इंगला बिलोच शे हो अधाली बेटमा के करें को सब्सक्रान करें अच्छी बह्या देख रहना देख रहे हैं जो स्यादासे है और वेंस अच्छी है, बडी हाइप मैं जादा है जादा है जुद्ध लगना चीए था एक तीस तो यह दो लगी भी रही है फिर भी लेने देने की क्या रही है तो जंगल क्या आपना कोन सा चाहिए शाचोर से लादे है ठीक है शक्राण भ्याद धन्यवाद मिग गई क्या है इसकी क्या मांगे जादा सत्तर अजार सत्तर अजार देखें आप एक देशी क्रोस बेंसे अच्छी वैसे है अच्छी वैसे है अच्छी वैसे सत्तर अजार मांगे अच्छी बड़े थन्द में देख रहे आप तीजांत में लग रही है यह ब्याई हुई अच्छी है तो मेडिज आप कित्ते दिन की जनी हुई है इन रोज की दूद कित्ता देदेगी दूद देगी के मिसम साथ लीटर ताइम का अच्छा तो क्या मॉल कर रहे हैं एक लाक रहे हैं एक लाक मॉल बहुत बढ़िया वेंस आपने मंडी में हाइट में इत्ती अच्छी कीमत बताईए और लेने देने में क्या रहेगा फाइनल इसका इसके नभेजा रूप रहे हैं आप मंडी की टॉप कॉलिटी की भेंस मात्र नभे हजार रूपे में जो आराम से साथ लीटर दूद देदेगी तो अपना जंगल कुन सा है जालोर है और बेस अपने हाट में आती घर आती है नहीं उतरती है अपका नाम भादूर सिंग बेपर कहां से वाप शाहपूरा से हैं और आपके नंबर इंकर नो ग्यारा हां वच्पन चूदा हां पेटीस ग्रों में एक बेंस जो भीया ले जा रहे पिले वो कवर कर ले हम ले जा रहे हो क्या कित्ते में ली रहा है पिंचान नोजार में अच्छी भेंस है पिंचान नोजार में बड़ी हाइट में देखे आप जो करीब तीसरा चोथा ब्यांत लग रहा है तीसरे बेद की तो और अडर क्वालिटी कामरांब्या कहां से पदार्यवाब बदनावर प्रापर या असपास से बदनावर प्रापर क्या नाम है अपका जीते अंदुशा बेस लेना है हाँ ठीकी जाब और कौन सी बेस एक और दिखात होगा था यह को खुलना बाड़ी जरा यह बड़ी को तो आज की मंडी की सब अब से कम रेंज में कम रेंज का मतलब सस्ती यहां दे रहे हैं शाहपुरा से हैं बादूर सिंग जो देखे आप यह बेस भी करीब 6 लीटर के असपास की केपी सिटी बेस बड़ी है अच्छी है जो राजस्थान मारवार के जंगल की जालोर जिलाइक इसके पास कितना हां मोट बड़िया कीमत लगी आज की जो इस तरह की बेस आज मंडी में एक दस से कम मिलना ही दिये बड़िया कीमत एक अच्छी हाइट में बड़ी बेस देखे आप जो पसंदे मुझे भी तो दूर दे सकती आठ लिटर टाइम का कब की भी आई है भीया कब की भी आई है नुधा लगा रही है ररला खुलाय Já यह लुट कीप्टा लगा दे़ can the bus B अश्याइन है अरि लाव यार यार लाव इस हिए लाव पलस्दूनéré को मिलनाना खुधर नहीं हम इन बेसों से बढ़ी है और मांग भी करीब एक 30-35 जो मांगे अच्छी वैसे बैया साइद यह लोग जो खड़े ने नहीं आए इस बाइस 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 देख रहे आप जो अच्छी खासी हाइट में है फूल हाइट तो नहीं बोलेंगे फिर भी अच्छी हाइट है कित्ता दूद लगारी भी है वाट किलो का निकाल के लेका है बाइसाब अच्छा लिटर दूद बंगिया भी पाज़ों फोर खेज बिटा दुजात है क्यों दुजात पाड़ी है बढ़िया है कौन से एरिया कि अपनी यह नागर बेंट नागर बेंट अभी दूद कित्ता अच्छी बैसे बेड़ भी बढ़िया लागाई हुए अच्छी बैसे बेड़ भी बढ़िया लागाई हुए बड़ी बड़ी भैसे और देखें अब कहां से बढ़ा रहे हो तामलपूर और भेंश ली क्या देखने आयों क्या नामे महिपाल सीन्ग जी तामलपूर से आये हैं जो देपालपूर तेसिल का पडोश का गाउँ है और भेंश खरिचने पहुंचे हैं तो दोस्तों आप भ कि दामनी में पहुंचे हैं जो बड़ी बड़ी बहुंस डेरी फाम के लिए यही देखने को मिलती है साइद इनकी गाड़ी अभी पहुंची है इसा लग रहा है बड़ी बड़ी बैसे देखने को मिल रही है को लार उसकार बहुत बड़ी बैस जो गजु भाई की दामनी से देख रहे हम और हो सकता है तो लाई सोधा भी देखने को मिलेगा यहां बड़ी बड़ी बैसे वर बत्त बादी को मिलेगे देखने की दो रहे है बूंगा का इचले हैं अने मिध्यों ताल उठावा इक हा अलाव ए इक अदौर इस साल कि अब गाड़ाशी है कि अदुमिदूर के अदिन जब को नहीं है इस सबस्कता है पर लाइन का बेटमा वाले की बेंच देख रहे हैं जो आज इन्होंने एक लाग 61,000 की बेंच बेंची है उपलब्द नहीं है नितो आप लोगों को मैं दिखाता भैस को यह पाड़ी भी अच्छी है दोनो जो छेचे साथ शाथ लितर दूट की केबिसीटी होती है इनकी भाई सब क्या दूर है इसके पास दोनों के पास अच्छ किलो यह ताजी जैनी दोई तूर देगी अठाट किलो दोनों आठाट किलो जोनों ग्यारंटी साथा लिए मांग दोनों के साड़े तिन लाग भी बढ़िया देस और मिल चक्ति है यह दोस्तों धाई क्या है से तीन के बिच बिच में अच्छी भैस है नरान काका ठीक भाई आओ लिया अच्छी भैस है दोनों भैस बढ़िया अगरवाल जी की भैस देख रहे है आप फुल हाइट की फुल हाइट में देखिया आप कित्ती बड़ी भैस बहुत बड़ी भैस वास्तों में हाइट में बड़ी है दूद देगी आठ लिटर ताइम का और बच्चा-ताजा कब भी आई ये वारा बैच्वरों जे बच्चे बहुत बच्चा में दूद कित्ता लगा रही अब ही ज़ूद ईगारी दूद अबी लगा रही दूद बहुत बड़िया पाड़ी देखने लायक बांग भी करीब तेर के असपास होगी भईया क्या मांगें भईया मांग इसकी एक लक चालिस एक चालिस बहुत बड़ी बैंसे फुल हाइट पूर दिखाता हूं अब कहां से पदारे पास साधलपूर साधलपूर से आप मिले तक है नहीं पहाट में पहाट में अधिक अधिक एक और बहुत देखते हैं की फुल पल्लेदार हां यह लग रहा में को बनी का जंगल क्रॉस है सिंग से लगता है मुझे अगर कोई नो लीटर की पूरी गयारंटी अच्छी भ्यास है आरा बहुत डिला इसका क्या मांग इसकी इसकी एक इक त्यस यह वाली कित्ते में जोड़ दोगे आप अनुमान यह कुछ भी एक तीस एक बत्तीस एक पचीज एक सवा के उपर उपर तो देखे दोस्तों अगर भेंस खरीद नहीं है तो आप देपालपूर पहुंचे अगरवाल जी की दामनी पचास भेंस खड़ी होती है बड़ी बड़ी बहसे देखरें आप अब हमारी मेनत आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें कमेंट्स करें किसी भ नंबर भी आ है राहूल पटेल से भी आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं 831-99984072 यह बेज दी किते महीं यह एक लाक शाथ अजार नहीं एक साथ यह भी वो एक लाक शाचार नहीं एक लाक शार बेज दी कॉंचा जंगल अपना यह नागर नागर आपका नाम कहां से आप खड़ी से खड़ी से हो करें कि देखते हैं जो करेंब चोथा ब्यान ब्याई हुई लग रही है बेज अच्छी है बड़ी हाइट में दूध भी साथ लिटर दे सकती है कि बेज दी क्या है अच्छी बेज है इसकी मांग एक दस कर रहे हैं एक दस मांगने के अच्छी है बढ़िया कि तीन दिन की ब्याई भी बता रहे हैं और दूध कहां तक देगी शे किलो तो देना चीए किमत फाइनल क्या लगा रहे हूं पिंचा नों यह बड़ी बेज भी गई है जो हमने पहले वीडियो में कवर करी थी एक लाग दस अजार में हैं यह अब कि अब बंड़नेगर उंभिया से बंड़नेगर उंभिया से बहुत प्राने किरा कि को रुपाई अब भाइजा लीक है आपने किता में आपने किता में दोई किता में नहीं यार महिंगी है दादा